गुड मॉर्निंग बच्चों, आज हम इस वीडियो में अंतर्राष्ट्रीय क्षेत्र में हीगल के अनुसार राज्य की स्थिति क्या है, अर्थात हीगल के युद्ध संबंधी विचारों पर चर्चा करें, जो आपके एग्जाम में छोटे क्वेश्चन के रूप में अक्सर पूछा जाता है, चार अंकों का। हीगल राष्ट्रीय राज्य का न केवल प्रशंसक और उपासक था, और उसकी धारणा थी कि राष्ट्रीय राज्य का आधारभूत विचार संघर्ष है, जो दैवीय इच्छा के अनुरूप है। राष्ट्रीय राज्य दूसरे राज्यों के साथ संघर्ष के इस मार्ग को अपनाकर ही अपनी पूर्णता के लक्ष्य को प्राप्त कर सकता। अंतर्राष्ट्रीयता में उसका बिल्कुल विश्वास नहीं था और युद्ध को वह मानव जाति की अनिवार्य आवश्यकता मानता था। शांति मनुष्य के चरित्र को भ्रष्ट करने वाली और स्थायी शांति पूर्णता भ्रष्ट करने वाली होती है, हीगल की यह मान्यता थी। वह लिखता है, युद्ध मानव के स्वार्थी अहम का नाश करता है और इस प्रकार मानव जाति को पतन के मार्ग से बचाकर उसे क्रियाशीलता का संचार करता है। जिस प्रकार समुद्र में शांति के समय उत्पन्न होने वाली गंदगी प्रबल तूफान से नष्ट हो जाती है, उसी प्रकार मानव समाज की गंदगी तथा भ्रष्टाचार की शुद्धि युद्ध से होती है। हीगल के अनुसार युद्ध में व्यक्ति और राज्य का सर्वोत्कृष्ट रूप प्रकट होता है और इससे गृह युद्ध की संभावना समाप्त हो जाती है। युद्ध के पक्ष में एक विचित्र तर्क यह भी देता है कि एक समय पर केवल एक ही राज्य में परमात्मा की पूर्ण अभिव्यक्ति हो सकती है और परमात्मा की पूर्ण अभिव्यक्ति किस राज्य में है, इसका ज्ञान युद्ध के परिणाम से ही प्राप्त होता है। युद्ध में विजयी राज्य को ही विश्वात्मा का पूर्ण स्वरूप कहा जा सकता है। उग्र राष्ट्रवादी होने के कारण हीगल अंतर्राष्ट्रीय कानून तथा व्यवस्था का समर्थक नहीं था। अंतर्राष्ट्रीय कानूनों को यह केवल कुछ परंपराएं मात्र मानता है, जिसे मानना या न मानना संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न राज्य की अपनी इच्छा पर निर्भर करता है। हीगल सामान्य नैतिकता तथा राजनीतिक नैतिकता में अंतर करता है और उसका अच्छा विचार है कि अंतर्राष्ट्रीय संबंध और सामान्य नैतिक नियमों का निर्णय तो विश्वास की सॉरी विश्व की विश्व इतिहास के अंतिम न्यायालय में ही हो सके। इस प्रकार हीगल एक ऐसे सर्वाधिकारवादी राज्य का उपासक था जिसके अंतर्गत व्यक्ति स्वतंत्र, मानव अधिकार और अंतर्राष्ट्रीय कानून का कोई स्थान प्राप्त नहीं है।
हीगल के राज्य की विशेषताएं हैं कुछ, उन पर अपन चर्चा करते हैं। अपन हमने जो अंतर्राष्ट्रीय क्षेत्र में या युद्ध संबंधी विचार जो विवेचना किया है अभी, उनके आधार पर हीगल की राज्य संबंधी धारणा की प्रमुख बातें निम्नलिखित कही जा सकती हैं। राज्य मानवीय जीवन की सर्वोत्तम संस्था है। स्वयं समाज या अन्य कोई संस्था राज्य के समकक्ष नहीं हो सकती। सेकंड है, व्यक्ति एक एकाकी इकाई नहीं है, वरन वह जिस समाज में रहता है उसका एक अविभाज्य अंग है। राज्य स्वयं एक साध्य है और व्यक्ति राज्य के विकास का एक साधन मात्र है। नेक्स्ट है, राज्य स्वयं व्यक्ति की आत्मा का ही एक व्यापक रूप है और व्यक्ति की स्वतंत्रता राज्य की आज्ञा पालन करने में ही निहित है। राज्य अपने नागरिकों की सामाजिक नैतिकता को स्वयं में समेटे हुए है और उसका प्रतिनिधित्व करता है, लेकिन राज्य स्वयं नैतिकता से ऊपर है। नेक्स्ट है, राज्य अंतर्राष्ट्रीय क्षेत्र में अपनी इच्छा अनुसार कार्य करने के लिए स्वतंत्र है और उस पर अंतर्राष्ट्रीय कानून या अंतर्राष्ट्रीय नैतिकता का कोई भी प्रतिबंध नहीं हो सकता। Thank you बच्चों, आज इस वीडियो में इतना ही। Thank you.